हया?, देखो दोनों पर अर्दगोला क्याँ लगावा हैं? ये जो लगावा हैना? ये अर्दगोला है इसका ठीक है? ये दोनों अर्दगोले लगेवे हैं समाझजें कि और ये बीच वाला क्या है? पाइ है, यानि की बेलन है समझे रहे हैं तो अब देखो जो इसने दे रखा है इनका व्यास दे रखा है वो कितना दे रखा है पांच एम एम का दे रखा है ये भी कितना दे रखा है पांच एम एम का दे रखा है ठीक है अगर इसका व्यास पांच एम एम दे रखा है यानि कि व्यास पांच एम एम दे रखा है व्यास कितना है पांच एम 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 दे रखा है तो इस बाई साब कितरी जा कितनी हो जाएगी तरी जा हो जाएगी पांच बटे दो हो जाएगी ठी पूरे की लंबाई पूरे कितनी है चयोदा है कि पूरी जो लंबाई है वह कितनी है यहां से यह तक कितनी है 14 है कितनी है 14 mm है इस पूरे की लंबाई ठीक है पूरे की लंबाई कितनी है 14 mm दे रखिए इस पूरे केपसुल की लंबाई ठीक है और परिष्टी चेतरपल निकाला अब देखों केसे निकालोगे हमें को पता है दो अर्ध गोले हैं दोनों अर्ध गोलों का परिश्टी चेतरपल स्काह जाएगी यानि कि इसकी एच चाहिए हमको बेलन की ठीक है तो बेलन की एच के से निकालोगे अरे भाहिया इदर से इसकी त्रीजे कितनी हो जाएगी 2.5 और 2.5 इदर से घठाओगे तो बीच की आ जाएगी ना 2.5 2.5 कितना होता है पूरा 5 ही होता है चबुदामे से 5 गिया तो कितना बचेगा 9 9 क्या हो जाएगी इसकी उचाई हो जाएगी तो बेलन की उचाई बेलन की उचाई कितनी हो जाएगी कितनी है टॉटल है चबुदामे से कितना गठादेंगे 2.5 2.5 टॉटल कितना हो गया 5 गठाएगे तो कितनी आ जाएगी नू एम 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 ठीक है इसकी बेलन की उचाई आ जाएगी बेलन की उचाई ठीक है अब देवो इसका क्या निकालना अपने को वकर परष्टी चेतरपल निकालना है ठीक है परष्टी चेतरपल तो केपसूल का परष्टी चेतरपल ना लिख लो कैसे भी से लिख रहे है प्र लेख फारipp ऐगे केप्सूल का rain के अर्षृ कि प्रस्थी जड़पल क्या हो जायेगा किर सलगा पृष्ठी जड़पल होगा बाइए दो तो में और इक बैलन यानि बैलन अब अवक्षाद चीड़पल बैलन आप तो किया हो जाएगा बैलन का वक्र प्रश्टिय चेत्रफल पलस क्या हो जाएगा पलस हो जाएगा दो इंटू या दोनो अर्ध गोले का क्या हो जाएगा दोनो अर्ध गोले का दोनो अर्ध गोले का वक्र प्रश्टिय चेत्रफल अर्द गोले का वक्र रश्टिये ठीक है अर्द गोले का वक्र पस्ट चेतरपल देखो आगी क्या होता है बेलन का वक्र पस्ट चेतरपल कीतना होता है 2 पाई आर एच होता है क्या ठीक है दो इंटू अर्धू गोले का वक्र पस्ट ये चेतर पल होता है बैया टू पाई आर स्क्वाइर होता है ठीया करो आगे कि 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 तू पाई अच्छा इसमें सेपन कॉमल लेते ना देखो कॉमल लेंगे टू पाई आर तोनों में दिख रहा है कॉमल लो टू पाई आर लिया इदर से क्या बच किया है है एच और यहां से क्या बच जाएगा टू पाई आर गया एक तो दो बच गया और एक क्या बच गया इदर और बच गया टू आर बच जाएगा इदर से अचा टू पाई का मान कि पाई का मान क्या हो जाएगा अर्यस पटेई साथ इन्टू और कितनी ती अपनी आरती पांच बटेई है तो ठीक है और अंदर गूना क्या हो रहा है है इसकी पूरी उंचाई कितनी थी उंचाई एच बेलन की उचाई बेलन centered बेलन की एच है बेलन की उच्छाई कितनी थी टोटल चाव बेलन की उच्छाई नू थी है ना कितनी थी है नो है मैं ठीक है प्लस दो इंटू आर कितनी थी पांच बटे दो तो पांच बटे तो ठीक है दो से गया के दो हम और यह दो से यह दो गया काड़ दिया अब इदर कितना बच गया बाइस पंजो एक सो दस बटे नीचे कितना है साथ इंटू गुणा में कितना है नो और पांच कितना हो जाएगा नो और पांच चवुदा अब अगर इसको भी देखे अपन तो कितना हो जाएगा साद्धुनी चभूदा होता है तो कितना हो जाएगा गुणा 210 को दो से गुणा करोगे तो कितना हो जाएगा 220 हो जाएगा ठीक है 220 सेंटिमेटर का कि इसको आएर कि अधिक है 220 सेंटिमेटर स्कुएर ही क्या जाएगा इस केपसूल का संपून परष्टिय चेतरपल आ जाएगा कि केपसूल का संपून परष्टिय चेतरपल कितना है